हलो दोस्तों आपका हमारे अपने यूटूब चैनल स्वाइंस कोचिंग सेंटर में बहुत-बहुत स्वागत है आज का जो टॉपिक है आप लोगों को हम कंपेटिटिव इंगलीज का टाइम एंड टेंस का लेकर आए हैं पहले भी आप लोग तीन वीडियो टाइम एंड टे होगे हैं कि बिहारी लोग जो है सारे बिसाय में तेज होते हैं बस उन्हें प्रवलम्स कहों होता है तो इंगलीज में है इसलिए डरने की कोई जरूवत नहीं है क्योंकि यदि आप मेहनत करोगे तो सफलता निश्चित रूप से आपके कदम चुमेंगी तो देखिए ध्य हैं वो चैनल को सबस्क्राइब कर लेंगे ताकि 10th board 12th board और जो भी competitive exam से संबंधित जो video रहता है ऐसा नहीं कि सिर्फ इस जो YouTube channel है सिर्फ उस पर competitive English का ही class चलता है इसमें physics का class चल चुका है उसके बाद हिंदी grammar का class चल चुका है chemistry का भी चलेगा इसलिए आप चैनल को सबस्क तकि आपको फाइदा हो सके तो देखिये तो आपको लिखा हुआ है याद रखेंगे आप लोग आज आप लोग पढ़ेंगे time and tense में पर्जेंट in definite tense के बारे में आप लोग पढ़ रहे हैं उसमें rule number अगला में आप लोग याद रखेंगे जो कि हम समय की थोड़ा बचत कर करने के लिए हम बोड पर ही लिख दिये हैं ऐसे आपको थोड़ा सा भी कोई दिक्कत नहीं होगा सबसे पहले लाश्ट तक के आप वीडियो को जरूर देखेंगे समझेंगे उसके बाद डबल बार में कोपी पर उतारेंगे तो देखिए लिखा हुआ है रूल नंबर अगला है जो अपने आप में होते हैं निगेटिव हैनना यह आपको याद रखना है कौन को सब्द देख्ये लिखा हुआ है अनलेशं अंतिल रिफ्यूज डिनाई lieutenant until refuse कर कर देना कर देना है क्या है यह डिनाई प्रिबेंट ट individual ट Khर्ड टो यह लैस्ट इसका मतलब कहीं ऐसव आप जौनते हो कि कुछ नहीं होता है तो यह सब ही अपने अप में निगेटिव हैं निगेटिव कहने का मतलब क्या हो गया कि अपने अपने आप में नकरातमक अर्थ को नहीं अर्थ को बताता है तो देखिए आता है इनके सोथ कभी भी no, not, never, nothing का परियोग नहीं किया जाता है यानि आपको ये समझना है कि जब unless, until, prevent, deny, forbid, without, last ये सब तो अपने आप ही यानि automatically ये निगेटिव है ये है तब ये सब जब लिखा हुआ रहे जिस किसी भी sentence में unless, until, deny, forbid ये सब जब लिखा हुआ रहेगा तो उसमें no, not, never, nothing का परियोग कभी नहीं होगा देखेंगे, हम example के द्वारा आपको बता रहे हैं देखें, unless, देखें इस sentence में क्या लगा हुआ है unless, you do not solve this problem, you will not get good marks तो देखें, यहाँ पर लगा हुआ है unless you do not solve this question इसमें दो sentence है, देखें, यहाँ से लेके यहाँ तक फिर उधर देखेंगे, अलग sentence है है एक ही में बाक, लेकिन दोनों कंभाइन किया हुआ है तो देखें, unless इसमें लगा हुआ है, लेकिन यहाँ देखें लिखा हुआ है unless you solve this problem, है ना, तो unless के साथ हम क्या बताए, कि unless जो है कैसा सब्द है तो अपने आप में negative है, यानि नहीं का बोध करार आए, तो इसके साथ कभी भी no not, never nothing का परियोग नहीं होगा तो ऐसा नहीं कि सिर्फ not को काट देना है, not जो है कि इसको लेकर के चलता है, तो do को साथे लेकर के चलता है इसलिए do not यहाँ पर बिलकुल नहीं होगा, देखें, unless you solve this problem, देखें, इसका direct हिंदी हो गया कि unless के मतलब हो गया, कि यदि आप इस question को solve नहीं करते हो, तो you will not get good marks, तो आप अच्छा mark प्राप्त नहीं कर पाओगे, यहीं याद रखना है तो देखिए, यदि यहाँ पर unless है, तो यह negative अर्थ तो अल्रेडी बता हीं दिया, कि यदि आप इस प्रसन को हल नहीं करोगे, नहीं तो आपने बता हीं दिया, तो इसमें no note neighbor का फर्योग बिलकुल नहीं किया जाता है उसी प्रकार से कोई भी sentence रहे, उसमें unless बला तो example होई गया, यदि until रहे, refuse रहे, deny रहे, prevent रहे, या फोर्बिड रहे, तो आपको निश्चित रूप से याद रखना है कि कभी भी negative चीज़ का यानि no note neighbor nothing का पर्योग कभी नहीं करेंगे Is that clear हो गया होगा आप लोगों को, अब देखिए, rule number अगले में याद रखना है कि यदि किसी osób में need note या dare note का पर्योग हो, है ना, यदि किसी 125 में need note या dare note का पर्योग हो, यानि need के साथे note लगल रहे, और dare के साथे note का पर्योग रहे, तो देखिए, यदि किसी बाक में need note या dare not का परियोग रहे तो इसके साथ एस या इस का परियोग नहीं होता है यानि कहीं भी अगर आपको कोई ऐसा संटेंस मिल जाए जिसमें लिखा हुआ रहे निद्डवुट। नौट लगा रहे। देर नंट रहे, तो उसमें कभी भी A ужеius का परियोग कि का जिर्बुण्ष का परियोग या को निद्स से नौट का भी नहीं होगा देर से नौट का भी नहीं होगा देखिए कि निड़नाउट रहे संटेंस में या डेरनाउट रहे निड़नाउट रहे या डेरनाउट रहे तो इसके बाद कभी भी एस मने इसके साथ कभी भी एस या येस का यूज नहीं होगा और उसके बाद टू पलस जो भीवन रहेगा तो टू कभी परियोग नहीं होता है क्या चीज का परियोग होता है तो देखिए यहां पर लिख दिये हैं कि सिर्फ भीवन का परियोग होता है यानि टू का परियोग नहीं किया जाता है अब देखेंगे एक्जांपल में आप लोग देखिए I am of the opinion that he he needs not, देखिए Hindi यदि आपको नहीं भी आएगा तो sentence को आप देखिए यहां लिखा हुआ है he needs not, यानि need not है तो होना चाहिए इसमें देखिए not लगा हुआ है तो अभी क्या बताया कि यदि need not रहे या dare not रहे तो इसके सोथ ACIS का परियोग नहीं किया जाता है तो देखिए need not लगा हुआ है लेकिन इसमें ACIS का परियोग यानि भी 5 का परियोग कर दिया है जो कि गलत है तो यहां पर needs नहीं होगा यहाँ पर क्या होगा तो सिर्फ होगा निड होगा तो आपको परिच्छा में एरर छोटने के लिए आता है option A, B, C, D करके आता है तो आप देख लिजेगा कि जिस भी option में यहाँ पर दिया हुए रहेगा यहाँ पर क्या होगा निड सिर्फ होगा देखे हिंदी आप नहीं भी जानियेगा तो इरर यानि असुद्धी को आप ढूंड सकते हो देखिए अपना आप पावर को में पहचाना रहता है आप कर सकते हो काम पहला ही निगेटिव आप लोग मत सोचिए देखिए ऐसे मैं हिंदी भी बता देता हूं देखिए आई एम ओफ दा ओपिनियन बैट इसका मतलब हो गया कि मेरा यह विचार है मेरा यह तर्क है है की देट मेंस की he need not consult यानि उसे नहीं मिलना चाहिए consult मिलना चाहिए अब देखिए such a rude person rude मिस होता है गवार है ना जिसको बोलने का धंग नहीं बोलने चलने का धंग नहीं और चार बिचार के बारे में उसको कोई पता नहीं है तब बोलते हैं rude person इसका मतलब हो गया गवार ब्यक्ती है ना मेरा यह बिचार है या मेरा यह तर्क है कि उसे ऐसे गवार ब्यक्ती से मिलना नहीं चाहिए यहीं हो गया तो हिंदी अगर आप नहीं भी जानोगे रूल सिर्फ याद करके रखोगे कि हाँ भाई need not जहां भी दिखाई दे या dare not जहां भी दिखाई दे तो उसमें एस या जो नहीं पढ़ने बाले रहते हैं वो सीधे देखता है he को क्या चीज़ है तो third person के singular number है तो third person के singular number के साथ है भी पाइष यानी एस या इस का प्यूस्ज तो जरूर किया जाता है तो देखिए उस तो मानेगा कि सही है क्योंकि ही के साथ है need तो निष्चित रूप से होगा need के साथ ace तो जरूर लएगा he के साथ है क्योंकि third person के singular number है लेकिन गलत है देखिए need ही सिर्फ होगा अब देखिए आगे एक और example है see dares note देखिए यहां लिखा हुआ है see dares note तो dare note बताए थे need note या dare note का परियोग हो तो उसमें ace या yes का परियोग नहीं किया जाता है तो इसमें भी देखिए ace या yes का परियोग किया हुआ है तो यहां पर dare dares ना हो करके यहां पर क्या होगा dare होगा see dare note to stand before her father याद रखो के before means के पहले नहीं होता है before means के पहले कब होता है जब दो sentence को जोड़ना रहे combine करना रहे तो before के मतलब होता है के पहले जैसे the patient had died before the doctor came तो धो sentence को जोड़ना है the patient had died यानी रोगी मर चुका था डोक्टर के औने के पहले यानी डोक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था तो वहां पर दोनों sentence को जोड़ने को काम किया तब before miss हो गया के पहले लेकिन याद रखेंगे कि किसी ब्यक्ति के बारे में अगर बता है तब before miss होता है के सामने तो देखिए इसका हिंदी हो गया कि see dare not to a stand, a stand means खड़ा होना के सामने हर फादर यानि उसे अपने पिता के सामने खड़ा होने का साहस नहीं है हिम्मत नहीं है यहीं हो गया तो देखिए यहां पर dare से दिया हुआ था, c चुकी नहीं पढ़ने बाले रहते हैं तो देखते हैं कि c, third person के similar number है तो उसके साथे a, c, a, e, s का परियोग जरूर होगा इसलिए उस तो सही ही लिखा हुआ है लेकिन आप लोग यदि याद रखोगे तो बिलकुल सही लग जाएगा कि नहीं तो गलत लिखा हुआ है, सिर्फ dare होगा, dare सा नहीं होगा अब देखे, note में याद रखना है क्या, कि परंतु जब need या dare के साथ note का परियोग ना हो, उपर में तो देखे, need या dare के साथ note का परियोग है, तब हम a, c, a, e, s का परियोग नहीं किये तो देखिए आप कह रहा है कि याद रखना के परन्तु जब need या dare के साथ note का परियोग नहीं हो तब इसके साथ A.C.I.S. का परियोग तथा 2 पलस भीवन का भी परियोग होगा यानि need या dare के साथ अगर note रहेगा तो देखिए एक जामपल में लिखा हुआ है देखिए ऐसे एक डाइगराम बना दिये हैं ताकि याद करने में असानी हो देखिए इसमें note नहीं है सिर्फ है need या dare इसके बाद एस याई येस का भी परियोग होगा double tick के मतलब हो गया परियोग होगा और two पलस भीवन का भी परियोग होगा तो देखेंगे example she need to mention this matter in the meeting अब देखें see need लिखा हुआ है need लिखा हुआ है तो इसमें note कहा है तो जब note नहीं है तो हम ace याई येस का use करेंगे क्योंकि see जो है third person के singular number में है यसलिए यहाँ पर need नहीं होगा यहाँ पर होगा needs वही अगर note लगा हुआ रह जाता तो यहाँ पर क्या हो जाता सिर्फ need होता need note mention सिर्फ होता to का use नहीं होता यही बहुत है तो mention this matter in the meeting अब हम हिंदी भी बता देते हैं इसे हिंदी ने भी जानते हैं तो देखें आप एरा ढूंड रहे हो ठीक से see needs to mention mention means होता है बर्नन करना कहना बताना this matter मतलब इस भी से के बारे में in the meeting मतलब सभा में यहनि उसे इस matter को सभा में कहने की या बर्नन करने की अब सकता है अब देखें अगला कह रहा है अगला example में he dares to challenge you देखें he third person के singular number में है he तो देखें ही कैसा थे ACIS लगा हुआ है चुकि note जब नहीं है लिखा हुआ थे ACIS तो लग में करेगा a challenge देखेंज के पहले देखें two लगा हुआ है यानि two plus भीवन two plus भीवन का भी यूज है इसरे sentence बिल्कुल सही है लिखा हुआ कहीं पर कोई गलत लिखा हुआ नहीं है किसी परकार का कोई दिकत नहीं होगा और यदि कोई नए विद्यार थी वीडियो को देख रहे हैं तो करिपया वो Science Coaching Center को subscribe कर लें चैनल को और वीडियो बन से ही देखें तब आपको किसी परकार की कोई दिकत नहीं आएगी आगला दिन से हम आप लोगों को Present Continuous Present Continuous Present Continuous Tense जो की Tense का दूसरा परकार है है ना Present Tense का ये दूसरा परकार है उसके बारे में बताएंगे जब तक आप लोग अच्छे से देखेंगे बस आप लोगों का वीडियो देखने के लिए आंग तक है बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन मंगल माई हो